नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सबका पुनः एक बार फिर से स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन का जो होता है आण्विक आर्बिटल चित्र मैं आपको बनाकर बहुत अच्छे तरह से समझाया था। ऑक्सीजन को जिन दोस्तों को समझने में परेशानी हुई हो वो इस हाइड्रोजन और हीलियम को समझ जाएंगे, क्योंकि ये है बहुत ही छोटा, ठीक है। तो छोटा है और छोटे के कारण आपको बहुत अच्छे तरह समझ में आ जाएगा कि हाइड्रोजन और हीलियम का आण्विक आर्बिटल चित्र कैसे, मतलब Molecular Orbital Digram कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो Molecular Orbital Digram बनाने के लिए आपको जो पॉइंट मैंने बताया था, सबसे पहले जिसका निकालना है उसकी हम लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे एस पी डी एफ के रूल में, ठीक है। उस पर उसके बाद आपको ऐसी दो लाइनें खींच लेनी है, एक लेफ्ट एक राइट साइड, ठीक है। फिर उसके बाद इसमें जो बॉक्स बनाना है उसको बनाएंगे, पहले परमाणु का दोनों साइड और फिर बीच में दोनों से मिलकर बनने वाले अणु का, फिर उसके बाद इलेक्ट्रॉन फिल करना है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन भरने का तरीका क्या होगा, पहले इस परमाणु का और इस परमाणु का, क्योंकि हम अणु का ना लिख रहे हैं, ठीक है। जैसे हाइड्रोजन का और हीलियम का आणविक द्रव्यमान लिखना है, और आणविक मतलब कि H2 का लिखना है, हीलियम He2 का लिखना है, ठीक है। तो एक H इधर रहेगा, एक H इधर रहेगा, तो दोनों का, दोनों H का जो है हम इलेक्ट्रॉन पहले काउंट कर लेंगे, उसके बाद बीच में H2 का भरना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इलेक्ट्रॉन भरेंगे कैसे, जैसे गिलास में पानी डालते हैं तो पहले पानी नीचे भरता है, फिर भरते भरते ऊपर आता है, वैसे ही नीचे से भरना स्टार्ट करेंगे, भरते भरते ऊपर आएंगे, ठीक है। फिर इलेक्ट्रॉन किस रूल से भरता है, हुंड रूल से, ठीक है। तो चलिए आपको बहुत अच्छे तरह से समझाते हैं कि हाइड्रोजन का आण्विक आर्बिटल डायग्राम बनाना कैसे है। तो मैंने क्या कर लिया, हाइड्रोजन का लिखेंगे सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हाइड्रोजन का क्या होता है वन एस वन। मैंने बताया ना ये छोटा है इसीलिए इसको आपको समझने में बहुत ही आसानी होगी, ठीक है। तो वन एस वन, अब क्या करना है, हाइड्रोजन परमाणु का इधर हाँ लिख दीजिए हाइड्रोजन, ठीक है, क्योंकि हम हाइड्रोजन का लिख रहे हैं, ठीक है। तो हाइड्रोजन परमाणु का इधर लिख लेंगे। तो इसके पास एक बॉक्स है जो है कि वन एस वन का होता है, ठीक। इसी प्रकार इधर भी एक बॉक्स जो कि वन एस वन है, ठीक है। इसको थोड़ा सा इधर खींचेंगे और इसको भी इधर थोड़ा सा इधर खींचेंगे, ठीक है। अब एक और एक दोनों से मिलकर बनने वाले, एक और एक बॉक्स मिलकर दो बॉक्स हो गए, तो दोनों को बना देंगे। लेकिन आपको बताया था कि अगर एक और एक मिलकर दो बन रहे हैं तो एक की एनर्जी लेवल ज़्यादा होगी जो कि ये जब लाइन मिलाएंगे तो इसे थोड़ी सी ऊपर होगी, मतलब ये ज़्यादा एनर्जी लेवल का है, और एक इस लाइन से थोड़ी सी नीचे होगी, ठीक है। इससे क्या पता चलता है कि इसकी एनर्जी लेवल कम है और इसकी एनर्जी लेवल ज़्यादा है, ठीक है। तो एक ऊपर और एक नीचे मिलाएंगे, बनाएंगे, ठीक है। फिर इससे इसको थोड़ा सा इसको हम इसे खींच लेते हैं, ठीक है। अब इसको ऐसे डॉटेड लाइन से मिला देंगे, इसको भी, फिर इसको, फिर इसको, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये तो हमारा बन गया बॉक्स, ठीक है। अब इसके बाद इसका नाम लिखेंगे। नाम लिखने का मतलब कि सिग्मा और पाई में, ठीक है। तो ये सिग्मा वन बॉक्स के लिए सिग्मा यूज होता है और डबल बॉक्स के लिए पाई यूज होता है, ठीक है। मैं जब आपको ऑक्सीजन का पढ़ा रहा था उसमें बता चुका हूँ कि सिग्मा और पाई, या फिर आगे जब बताऊंगा ना, जब डबल बॉक्स आएगा ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, फ्लोरीन, उसके आगे आप जैसे भी जाएंगे आगे उसमें आपको पाई मिलेगा, ठीक है। लेकिन सिंगल बॉक्स जब रहेगा वहाँ सिग्मा यूज होगा, ठीक है। तो ये इसका नाम क्या रहेगा, sigma one S, sigma one S, ठीक है। और ये सिग्मा स्टार वन एस, ठीक है। सिग्मा का मतलब और सिग्मा स्टार का क्या मतलब, मतलब ये कम एनर्जी वाला है, ये ज़्यादा एनर्जी वाला है, ठीक है। आप ऐसा ही बोलते हैं, ये बॉन्डिंग है, ये एंटी बॉन्डिंग का है, ठीक है। तो ये आपका हो गया नामकरण, मतलब आपने इसका नाम तो लिख दिया, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसमें इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे। तो हाइड्रोजन के पास कितना इलेक्ट्रॉन है, वन एस वन, मतलब वन एस में सिर्फ वन इलेक्ट्रॉन है, तो एक इलेक्ट्रॉन इसको फिल कर देंगे। वैसे ही इधर भी एक इलेक्ट्रॉन फिल कर दिया, ठीक है। अब इसके आगे का क्या काम है कि दोनों को जोड़ लेंगे। इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन है, हमको बनाना किसका है, H2 अणु का हम लोग ये बना रहे हैं। यहाँ पे हम लोग H2 लिख देंगे, H2 का Molecular Orbital Digram, ठीक है। H2 का लिख रहे हैं, ठीक है। तो एक H के पास एक इलेक्ट्रॉन है, दूसरे H के पास एक इलेक्ट्रॉन है, दोनों को मिलाकर दो इलेक्ट्रॉन हो गया। तो हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे। तो पहला और दूसरा, ठीक है। हुंड रूल क्या कहता है, पहले सिंगल उसके बाद पेयरिंग, ठीक है। तो हुंड रूल के हिसाब से इसको हमने पेयर कर दिया, ठीक है। तो ये हमारा हो गया molecular orbital diagram of H2, ठीक है, मैं एक बार फिर से बता दे रहा हूँ कि कैसे बनाना है। सबसे पहले आपको दो लाइनें खींचनी है, ठीक है। उससे भी पहले आपको जिसका लिखना है उसका हमने कॉन्फ़िगरेशन लिख लिया है, ठीक है, ताकि आपको पता चल जाए कि आपके पास कितने सेल है जिसमें आपको इलेक्ट्रॉन फिल करना है, उसी हिसाब से आप बनाएंगे। जैसे वन एस है, अगर टू एस रहता तो एक और ज़्यादा मतलब लाइनें ज़्यादा खींचनी, ज़्यादा लंबी खींचनी होती, उसके बाद पी रहता तो उससे भी ज़्यादा खींचनी होती, ठीक है। तो इसलिए सबसे पहले हम लोग कॉन्फ़िगरेशन लिख लेंगे, उसी हिसाब से आपको ये लाइन दो खींचकर इसके बाद एक परमाणु को इधर भर देंगे, इस परमाणु को इधर बना देंगे, दोनों से मिलकर जो परमाणु बनेगी वो बीच में बनेगी, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे, पहले इसमें भरेंगे, फिर इसमें इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे, फिर दोनों को काउंट कर लेंगे। जैसे इधर तीन इलेक्ट्रॉन है, अगर इधर तीन इलेक्ट्रॉन है तो तीन तीन छः, मतलब इसमें छः इलेक्ट्रॉन भरेगा, ठीक। तो हम इस पर इस इस टाइम बना रहे हैं किसका, हाइड्रोजन का। हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन और एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तो दो इलेक्ट्रॉन हम फिल कर देंगे, ठीक है। तो हमारा हाइड्रोजन H2 का बन गया Molecular Orbital Digram, ठीक है। अब इसी प्रकार हम He मतलब हीलियम का, और यह इधर रहेगा एनर्जी, ठीक है। अब देखिए यहाँ बता रहा है कि बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन है और एंटी बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन है, मतलब बंधी इलेक्ट्रॉनों की संख्या, बंधी इलेक्ट्रॉन की संख्या कितना है, ये बॉन्डिंग है, नीचे कितना है दो, प्रतिबंधी या फिर आबंधी, प्रतिबंधी इलेक्ट्रॉन की संख्या इक्वल टू जीरो, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन है ही नहीं, ठीक है। तो इस प्रकार हम इसमें बंधन की कोटि निकालते हैं। बंधन की कोटि यानी कि bond order, bond order, bond order क्या होता है, number of electron in, number of electron in bonding minus number of electron in anti bonding, ठीक है, by two equal to number of electron in bonding, मतलब कि बंधी में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है दो, एंटी बॉन्डिंग में कितना है zero by two equal to कितना वन, मतलब इसकी बंधन कोटि क्या हो जाएगी, एक हो जाएगी, बंधन कोटि बॉन्ड ऑर्डर, ठीक है। अब देखिए, अब हम लिखते हैं हीलियम का, ठीक है। तो हीलियम का देखिए यहाँ पे मैं कॉन्फ़िगरेशन लिख रहा हूँ, H E one S sorry one S two, ठीक है। तो आपको देख रहे हैं यहाँ पे एक सेल है, तो यहाँ पे एक बना लेंगे डब्बा हम बॉक्स, ठीक है, एक यहाँ पे बना लेंगे, ठीक है। नीचे लिख देंगे क्या, He, यहाँ पे भी He, ठीक है, यहाँ पे He2 का Molecular Orbital Digram, ठीक है, ये हो गया। अब इसको क्या करेंगे, मिलाएंगे, ठीक है, मिला दिए। इसके बाद दोनों एक और एक मिलकर दो बॉक्स बना, तो एक हायर एनर्जी लेवल का, दूसरा लोअर एनर्जी लेवल का, ठीक है। अब इसको मिलाएंगे, तो मिलाइए, आप लोग स्केल से बनेगा, बहुत अच्छे तरह से बनेगा, इससे भी ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में, ठीक है। मिला दिए। अब इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे। इलेक्ट्रॉन कितना है, वन एस टू, मतलब एस वन एस में दो इलेक्ट्रॉन है, तो इससे पहले नामकरण कर लेते हैं, तो वन एस वन एस, ठीक है, यहाँ पे टू लिख देते हैं। यहाँ पे इसका नामकरण करते हैं तो सिग्मा वन एस और सिग्मा स्टार वन एस, ठीक है। अब क्या करेंगे, बेटर यही रहेगा कि यहाँ पे सिर्फ वन एस ही लिखिए, दो इलेक्ट्रॉन तो आपको भरना है, वो तो बाद में पता चल ही जाएगा, ठीक है। तो वन एस में कितने इलेक्ट्रॉन है, दो। अगर वन एस टू भी लिखते हैं यहाँ पे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो पहला और दूसरा, पहला और दूसरा, ठीक है। इसके पास दो इलेक्ट्रॉन, इसके पास दो इलेक्ट्रॉन, दोनों मिलाकर कितना हो गए, दो दो और दो और दो, चार इलेक्ट्रॉन। तो चार इलेक्ट्रॉन भरेंगे तो एक दो तीन चार इलेक्ट्रॉन ऐसे भरना है, पहला फिर दूसरा। हुंड रूल यही बोलता है, पहले सिंगल इलेक्ट्रॉन उसके बाद पेयरिंग, ठीक है। फिर आगे वाले पे जाएंगे ऊपर, तो फिर पहला फिर दूसरा, तो दो और दो चार। अगर तीन इलेक्ट्रॉन रहता तो एक दो और तीन, ये भी भर के छोड़ देते हैं, ठीक है। लेकिन चौथा है तो इसे पेयरिंग करा देंगे, ठीक है। तो ये हमारा बन गया अब हीलियम का, ठीक है। हीलियम का जब बन गया तो आपको इसको मैं आपको बता दे रहा हूँ कि इसमें number of electron in number of electron in bonding कितने हैं, बंधी इलेक्ट्रॉन की संख्या दो है, ठीक है। और number of electron in anti bonding, anti bonding में भी कितने इलेक्ट्रॉन है, ऊपर वाला एंटी बॉन्डिंग दो इलेक्ट्रॉन। तो जब आपको बॉन्ड ऑर्डर निकालना हो ना, बंधन कोटि, तो क्या बोलता है, N B minus N A by two, मतलब number of electron in bonding दो electron, number of electron in anti bonding मतलब दो इलेक्ट्रॉन बाई टू। तो इसको आगे करेंगे तो दो बाई दो कितना हो जाएगा, जीरो, मतलब इसकी बंधन कोटिंग जीरो हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो I hope आप लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि हाइड्रोजन और हीलियम का जो होता है Molecular Orbital Digram, ठीक है, आण्विक आर्बिटल चित्र बनाते कैसे हैं, या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं आण्विक आर्बिटल डायग्राम। तो दोस्तों अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि सभी नए अपडेट आपको मिलता रहे और आप रेगुलर स्टडी करते रहे। अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है ना तो हमारे कमेंट बॉक्स का यूज कीजिए और कमेंट कीजिए कि आपको कहाँ कन्फ्यूजन हो रही है। नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा लिथियम का, बेरिलियम, बोरॉन, आगे दस तक बताऊंगा आपको। ठीक है, thank you.